एकवेनी जपा करन पूरा नगनाखरास्थिता लंबोष्ठी करनिका करनी तैला भ्यक्त शरीरिनी वामपादोलसलोहलता कंटक भूशना वर्धनमूर्थद्वजाक्रिष्णा कालरात्रर भयंकरी जै मातादी दोस्तो राधे राधे आज नवरात्री के साथवे दिन मा कालरात्री की उपासना का विधान है इस दिन आद शक्ती की आँखे खुलती हैं शांस्त्रों के अनुसार बुरी शक्तियों से प्रिथवी को बचाने और पाप को फैलने से रोपने के लिए माने अपने तेज से इस रूप को उत्पन किया था इनका नाम शुभांकरी भी है इनके शरीर का रंगहने अंधकार की तरह एकदम काला है सिर्के बाल मिखरे हुए है गले में कड़ती बिजली की माला है इनके तीन नेत्र है इनसे विद्युत के समान चमकीली किरने नहस्तरत होती रहती है मा के श्वास प्रश्वास से अग्मी की भायंकर ज्वालाये मिकलती रहती है ये उपर उठे हुए दाहिने हाथ की वरत मुद्रा से सभी को वर ब्रदान करती हैं दाहिनी तरफ का नीचे वाला हाथ अभे मुद्रा में है बाय तरफ के उपर वाले हाथ में लोहे का काटा तथा नीचे वाले हाथ में खटग है इनका वाहन कर दप यानी गधा है इस तन साधक का मन सहस्तरार चक्र में स्थित रहता है कथा के अनसार पूर्वगाल में शुम्भन शुम्भनामक असरों ने अपने बल के मत से इंद्र का त्रिलोकी का राज्य छीन कर स्वर्म हे उनका उप्योग करने लगे इस तरह से देतियों द्वारा निकाले हुए देवता अप्राजिता देवी का स्मरन करने लगे इस प्रकार जब देवता स्तुधी कर रहे थे तो उसी समय पारवती देवी गंगा में स्नान करने के लिए आई तब उनके शरीर से प्रकट होकर शिवा देवी बोली शुम्ब तेतिय के द्वारा स्वर्ग से निकले हुए और निशुम्ब से हारे हुए यह देवता मेरी स्तुधी कर रहे हैं पारवती के शरीर से अम्बिकाल निकली थी इसलिए उनको संपूर्न लोग में कौशिकी कहते है तौशिकी के प्रकर होने के पस्चात पर्वती देवी के शरीर का रंग काला हो गया और वह हिमाले पर रहने वाली कालिका देवी के नाम से प्रसित हुई फिर शुम्प और निशुम्प के दूद चंड मुंड वहां आए और उन्होंने परम्मनोहरूप वाली अंबिका दीवी को देखा फिर वह शुम्प के पास जाकर बोले महराज एक अत्यंत सुन्दर स्थ्री हमाले को प्रकाशत कर रही है वैसा रंग रूप आज तक हमने किस स्थ्री में नहीं देखा है असुरेश्वर आप उसको ग्रहन कर ले वह स्थ्री स्थ्रियों में रतन है वह अपनी कांटी से दसो दिशाओं को प्रकाशत करती हुई वहां स्थित है इसलिए आपका उसको देखना उचित है चंड मुंड का यह वचन सुनकर शुम्प ने व समझाना और ऐसा उपाय करना जिससे वह प्रसन होकर तुरंट मेरे पास चली आए भली प्रकार समझा कर कहना दूद सुग्रीव परवत के उस रमनी भाग में पहुँचा जहां देवी रहती थी दूद ने कहा हे देवी दैतियों का राजा शुम्प जो इस समय तीनों लोक क्योंकि रतनों का उप्भो करने वाला मैं ही हूँ अब यह मैं तुछ पर छोड़ता हूँ कि तु मेरे या मेरे भाय निशुम्प की सेवा में आ जाए भगवती दुर्गा मन ही मन मुस्कराई और इस प्रकार कहने लगी हे दूद शुम्प इस समय तीनों लोकों का स्वाम है और निशुम्प भी उसी की तरह पराक्रमी है किन्तों इसके समंध में मैं जो प्रतग्या कर चुकी हूँ उसे मैं कैसे जुटला सकती हूँ जो मुझे युथमी जीत लेगा और मेरे अभिमान को खंडित करेगा तथा बल में मेरे समान होगा वही मेरा स्वामी होगा इस असुरेंदर के पास पहुंचा और सारा वृतात उसे कह सुनाया दूद की बात सुन और सुरेंदर के क्रोध का पारावर ना रहा और उसने अपनी सेना पती धुम्र लोचन से कहा तुम शीकर वहाँ जाओ और उस दुष्टा के केशों को पकड़ कर उसे घसीतते हुए यह शुम्र के इस प्रकार आग्या देने पर धुम्र लोचन साथ हजार राक्षसों की सेना के साथ लेकर वहाँ पहुंचा और देवी की और लपका किन्तु देवी ने उसे अपनी हुंकार से ही भस्म कर डाला यह देकर असुर सेना देवी की और बढ़ी परंत्व अम्बिका उन पर तीखे बानों, शक्तियों तथा भरसों की वर्षा आरंब कर दी इस प्रकार देवी के उस महा बलवान सिन्ह ने क्षन भर में असुर सेना को समाप्त कर दिया शुंभ ने जब यह सुना कि देवी ने धुम्र लोचिन असुर को मार डाला है और उसके सिन्ह ने सारी सेना का सनहार कर डाला है तब उसको बढ़ा क्रोध आया और उसने चंध तथा मुंड डामक महा असुरो को आग्या दी तम वहां जाओ और उसको मार डालो और जब वह दुष्टा और उसका सिन्ह दोनों मर जावे तब उसको बांध कर यहां ले आना जब असुर उनको पकड़ने के लिए तलवारे लेकर उनकी और बढ़े तब अंबिका को उन पर बड़ा क्रोध आया और मारे क्रोध के उनका मुख काला पड़ गया उनकी भुखटिया चड़ गए और उनके ललाट में से अत्यंत भयंकर तथा अत्यंत विस्तरुत मुख वाली लाल आंखों वाली काली प्रकट हुई वादेत्य के छोड़े हुए बड़े बड़े अस्त्र शस्त्रों को मुँ में पकड़ कर और क्रोध में भर उनको दांतों में पीस रही थी यह देख महापरक्रमी चंड काली देवी की और पलका और मुंड ने भी देवी पर अपने भयान अगबानों की वर्षा आरंभ कर दी इसके पस्चाद भयंकर शब्द के साथ काली ने अत्यंत जोश में भरकर विकट अटहास किया उसका भयंकर मुख देखा नहीं जाता था फिर उसने तलवार हाथ में लेकर हूम शब्द कहकर चंड का सिर्प काटकर अलग कर दिया चंड को मरा हुआ देखकर मुंड देवी की और लपका परन्तों देवी ने उसे भी अपने तलवार से यमलोग पहुँचा दिया चंड को मरा हुआ देखकर उसकी बाकी बच्ची हुई सेना वहां से भाग गई इसके पस्चात काली चंड और मुंड के कटे हुए सिरों को लेकर चंड का के पास गई और प्रचंड अटहास के साथ केहने लगी हे देवी, चंड और मुंड दो महादैतियों को मार कर तुम्हें भेंट कर दिया है अब शुम्भ और निशुम्भ का तुमको स्वयम वध करना है कल्यान काई चंडी ने काली से मधरवानी में कहा हे देवी, तुम चुकी चंड और मुंड को मेरे पास लेकर आई हो अतहा संसार में चामुंडा के नाम से तुम्हारी ख्याती होगी चंड और मुंड नामक असुर और बहुत सी सेना के नश्ट हो जाने से शुम्भ ने अपनी संपूर्न सेना को युध के लिए तयार होने की आग्या दी उसने कहा अब उदायुध और कंभू नामक असुर सेना पती अपनी सेनाओं के साथ युध के लिए जाए शुम्भ इस प्रकार आग्या देकर बहुत बड़ी सेना के साथ युध के लिए चला उसकी सेना को अपनी और आता देखकर चंड़का ने अपनी धनुष की टंकोर से प्रिथवी और आकाश के बीच का भाग गुझा दिया राक्षसी सेना ने देवी तथा सिन्ह को चारो और से घेल लिया उस समय ब्रह्मा शिफ कार्थ के विष्णू तथा इंद्रादी देवों की शक्तियां उनके शरीर से निकल कर उसी रूप में चंड़का देवी के पांस कई जिस देवता कार्थ जैसा रूप था जैसे आभूशन थे और जैसा वाहन था वैसा ही रूप अभूशन और वाहन लेकर उन देवताओं की शक्तियां दैतियों से युथ करने के लिए आई इसके पस्चार देवी के शरीर में से अत्यंत उक्र रूप वाली और सैकडो गीदरियों के समान आवास करने वाली चंड़का शक्ति प्रकट हुई उस अप्राजिता देवी ने भगवान शंकर जी से कहा हे प्रभो आप मेरी ओर से दूत बनकर शुम्भ और निशुम्भ के पास चाहिए और कहिए जो तुम्हें अपने जीवत रहने की इच्छा हो तो त्रिलोकी का राज्य इंद्र को दे दो देवता को उनका यक्य भाग मिलना आरंब हो जाए और तुम पाताल को लोट जाओ प्रगवन शंकर से देवी का संदेश पाकर उन दैतियों के क्रोध का कोई आरपार न रहा और वज्ज स्थान पर देवी विराजमान्थ ही वहाँ पहुंचे और जाने के साथ ही उस पर बानों और शक्तियों की वर्शा करने लगे देवी ने उनके फैंके हुए बानों शक्तियों त्रिशूल और भरसों को अपने बानों से काट डाला इस तरह क्रोध में भरे हुए मात्रगनु ध्वारा नाना प्रकार के उपायों से बड़े बड़े असरों को मरते हुए देखकर राक्षसी सेना भाग खड़ी हुई और उनको इस प्रकार भागता देखकर रक्त बीच नामक महापराक्रमी राक्षस क्रोज में भरकर युद्ध के लिए आगे बढ़ा उसके शरीर से रक्त की बूंदे प्रिथवे पर जैसे ही गिरती थी तुरंत वैसे ही शरीर वाला तथा वैसा ही बलवान डैत्य प्रिथवी से उत्पन हो जाता था इस प्रकार उस रक्त बीच के रुधर से उत्पन हुए असरों से संपूर्ण जगत व्याप्त हो गया जिससे देवताओं को भै हुआ देवताओं को भै भी देखकर चंडिका ने कानी से कहा हे चामुंडे अपने मुख को बढ़ा करो और मेरे शस्त्र गात से उत्पन हुए रक्त बिंदों तथा रक्त बिंदों से उत्पन हुए महासरों को तुम अपने इस मुख से भक्षन करती जाओ इस प्रकार रक्त बिंदों से उत्पन हुए महा दैतियों को भक्षन करती हुई तुम रन भूमे में विच्रो इस प्रकार रक्त खीन होने से यह दैतियों नश्ट हो जाएगा तुम्हारे भक्षन करने के कारण अन्य दैतियों नहीं होंगे काली से इस प्रकार कहकर चंडिका देवी ने रक्त बीच पर अपने त्रिशूल से प्रहार किया और काली देवी ने अपने मुख में उसका रक्त ले लिया अनिक प्रकार के शस्त्रों से मारा हुआ और खून से वंचित वह महादैत्य रक्त बीज प्रिथवी पर गिर पड़ा मा काली निरंतर सनहार करती हुई विनाश लीला रच रही थी इनके भयंकर स्वरूप और उत्पात से स्रिष्टी में हाहाकार मच गया था ऐसे में मा काली को प्रत्यक्ष रूप में रोपने की शक्ति किसी में भी नहीं थी तब ही शिव जी उनकी राह में लेट गए थे ताकि चराचर ब्रम्हान के स्वामी और अपने पढ़ के नीचे पाकर देवी शांत हो और अपने मूल रूप में वापस आए भक्तो यह है मा काली की कथा जो दुर्गा सब्तशती में वर्नित है अब वीडियो के अंतम भाग में सुने मा काल रात्री की आरती काल रात्री जै जै महा काली काल के मुझे बचाने वाली दुष्ट संघारक नाम तुम्हारा महा चंडी तेरा अवतार पृत्वी और आकाश पे सारा महा काली है तेरा पसारा खटक खप पर रखने वाली दुष्टो काल हुचखने वाली कलकत्ता स्थान तुम्हारा सब चग देखूं तेरा नजारा सभी देवता सब नरनारी गावे स्थुती सभी तुम्हारी रक्त दंता और अनपूर्ना कृपा करे तो कोई भी दुखना ना कोई चिंता रहे बिमारी ना कोई गम ना संकट भारी उस पर कभी कश्ट न आवे महाकाली मा जिसे बचावे तू भी भक्त प्रेम से कहे काल रात्री मा तेरी चै भक्तो यह है आज की प्रस्ति आशा है आपको यह वीडियो अच्छे लगी जै महाकाली लिख कर वीडियो को लाइक करना न भूले नव दुर्गा की अन्यकताएं दुर्गा सब्तशती के अध्यार और अध्यात्मिक वीडियोस पाने के लिए कृपया हमारे यूट्यूब चैनल पवत्र वचन को सब्सक्राइब कर हमसे बने रहेगा अनुमती दे फिर मिलेंगे अगली वीडियो में जै महाकाली